साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। मैं आज डिस्कस करूंगा एक important judgement honourable supreme court का, जो कि है अक्टूबर 2024 का। इस फैसले में दो इंपॉर्टेंट बिंदु तय हुए हैं। सबसे पहली बात कि पुलिस अगर गलत रूप से Possession लेती है आपकी प्रॉपर्टी का, जो कि अंडर डिस्प्यूट है इन अ सिविल केस, तो वहाँ पर ऐसी पावर जो है वो गलत होंगी। और दूसरी बात, अगर ऐसी डायरेक्शंस कोर्ट ने दी कि आप कोई सिविल डिस्प्यूट को जो है निपटा लो, या कोई वॉल है जो गलत बनी हुई है उसको रिमूव कर दो, या Possession जो है हैंड ओवर कर दो किसी अथॉरिटी को या किसी इंस्टीट्यूशन को या किसी स्टेट को या किसी पर्सन को, तो ऐसी स्थिति में ऐसी कंडीशंस जो है इनलीगल होंगी और ये अब्यूज़ ऑफ प्रोसेस है। तो ये क्या मामला है, क्या मसला है और ये तमाम बातें जो है क्यों करी Supreme Court ने, ये जानना जो है अति आवश्यक है, क्योंकि जब भी हम बेल मूव कर रहे हैं और ऐसी कंडीशन लग जाएंगी तो कंडीशंस कितना आपके लिए घातक हो सकती हैं, कितना आपको जो है परेशान कर सकती हैं, और ऐसी कंडीशन आने में हमें क्या करना है, किस तरह से निपटना है, ये समस्त बातें जो है आज मैं डिस्कस करूंगा आज के टॉपिक में। सर, केस में क्या हुआ था कि अक्यूज पर्सन जो हैं इनके विरुद्ध एक एफआईआर दर्ज हुई। एफआईआर कटी सेक्शन 294, सेक्शन 323, सेक्शन 506, section 447, section 147, section 148 IPC में, और एक सेक्शन 458 आईपीसी लगाया गया। एलिगेशन क्या था कि घर में घुस गए जबरन और जो कंसर्न घर वाले थे उनके साथ जो है मारपीट की गई, ये बेसिक आरोप थे। इस मामले में जो है एफआईआर दर्ज हुई पीएस स्टेशन रोड रतलाम पे, और जो कंसर्न आरोपीगण थे उनको अरेस्ट भी कर लिया गया। जब ये जेल में थे इन्होंने बेल मूव करी, पर हाईकोर्ट ने कहा कि अभी आपको बेल नहीं देंगे, तो इनके वकील साहब ने बेल को विड्रॉ कर लिया विद लिबर्टी की जब चार्जशीट फाइल हो जाएगी तब हम बेल लगा लेंगे। चार्जशीट फाइल हुई, अल्टीमेटली इन्होंने बेल लगाई और उस बेल को अपोज किया कंसर्न स्टेट ने। उनका कहना यह था कि जो कंसर्न आरोपीगण है ये बिना किसी डर के, दबाव के फोर्सफुली जो है घर में एंटर होते हैं और जो वॉल है उसको तोड़ देते हैं और अल्टीमेटली असॉल्ट करते हैं जो घर में उपस्थित लोग हैं उनको। तो ऐसे सिनेरियो में जो आरोपीगण है इनका जो कृत्य है ना केवल सीरियस है बल्कि जो सोशल नॉर्म्स हैं उसके अगेंस्ट है। भाई एक आदमी घर बैठा हुआ है अपनी फैमिली को लेके और उसको ये अश्योरेंस है स्टेट की भाई आप आराम से अपनी प्रॉपर्टी को एंजॉय करो, पर ये लोग जो बाहुबली हैं गुंडागिर्दी कर रहे हैं, आराम से एंटर होते हैं और जो कंसर्न वॉल है घर की उसको तोड़ते हैं और इसके अलावा जो घर में जो लोग हैं उनके साथ मारपीट करते हैं और उन्हें गंभीर चोटें जो है पहुंचाते हैं। तो ऐसे लोगों को बेल मिलती है तो definitely a wrong message will be in society. But court तमाम फैक्ट्स को देखते हुए, स्थितियों को देखते हुए कंसर्न अक्यूज को जो है वो बेल ग्रांट करता है। बट बेल ग्रांट करते हुए ये कंडीशन भी लगा रहता है कि जो वॉल रिमूव करी है उसको आप कंस्ट्रक्ट कर दीजिए और इसके अलावा जो Possession है कंसर्न प्रीमाइसिस का वो आप कर दीजिए हैंड ओवर कंप्लेनेंट को। ये लोग जो है चैलेंज करते हैं इस ऑर्डर को ये कहते हुए कि ये जो ऑर्डर है बेल का वो तो ठीक है, पर जो कंडीशंस लगा दी हैं ये कंडीशंस जो है जस्टिफाइड नहीं है, क्योंकि कंडीशंस जो भी आप लगा सकते हैं उसके लिए बेसिक प्रोटोकॉल है section 437 sub clause 4 CrPC and section 439 of CrPC.
तो जो भी हमारे बीच सिविल डिस्प्यूट्स हैं या हमारे सिविल राइट्स को लेकर जो भी लिटिगेशन पेंडिंग है सिविल कोर्ट में, उसके लिए सक्षम न्यायालय जो है सिविल कोर्ट है, ना कि कंसर्न हाई कोर्ट या फौजदारी कोर्ट। तो कंसर्न हाई कोर्ट बेल देते हुए ऐसी कंडीशन अगर लगा रहा है तो अल्टीमेटली इसका असर जो सिविल कोर्ट है या सिविल लिटिगेशन उस पर भी पड़ने वाला है, क्योंकि सिविल लिटिगेशन जो है ये फाइल करा है स्टेट ऑफ एमपी ने against complainant, his wife and the other persons, और उसमें खुद स्टेट का मानना यह है कि इनका पोजीशन जो है गलत है। तो ऐसे सिनेरियो में जहाँ एक सिविल डिस्प्यूट जो है पेंडिंग है कॉम्पिटेंट कोर्ट में और स्टेट ऑफ एमपी जो है उसमें खुद पार्टी है, तो ऐसे सिनेरियो में अगर इस तरह कंडीशंस को इम्पोज करते हैं तो इसका असर जो है उस केस में पड़ेगा। ये भी इनका आर्गूमेंट था। इनका कहना है कि condition must be reasonable. Condition अगर रीजनेबल नहीं है, कंडीशन ऐसी है कि जो राइट्स को अफेक्ट कर रही है, तो ऐसी कंडीशंस जो है जस्टिफाइड नहीं है। Ultimately it will defeat the purpose of bail. इसमें कुछ जजमेंट्स में जो है रिलाई किया गया। फर्स्ट जजमेंट था परवेज बनाम स्टेट ऑफ महाराष्ट्र का, जिसका साइटेशन है 2010 S C C page 77। It says that the object of bail is to secure the attendance of accused. कुल मिला के वो लिबर्टी को मिसयूज नहीं करे, गवाहों को, अ, डराए धमकाए नहीं, तो वहाँ पर कोर्ट जो है कंडीशंस लगा सकता है। तो पहले प्रोविजन क्या था, section 437 sub clause 4 CrPC, अब क्या है 480 सब क्लॉज 3 BNSS। तो कुल मिला के कंडीशंस को इम्पोज इसलिए करते हैं कि ये भाग नहीं जाए देश छोड़ के या स्टेट छोड़ के या डिस्ट्रिक्ट छोड़ के। इसके अलावा लिबर्टी का मिसयूज नहीं करे, किसी को डराए धमकाए नहीं। इसके अलावा अपनी अटेंडेंस को जो है नियमित रूप से कोर्ट में देता रहे जब तक इसकी अटेंडेंस को एग्जेम्प्ट नहीं किया गया। क्लियर है। एक अन्य जजमेंट है सुमित मेहता बनाम स्टेट का जजमेंट है 2013 का कि जो भी बेल ग्रांट की जा रही है उस पर कंडीशन जो लगाई जा रही है it must be reasonable, it should not be harsh condition. If conditions are harsh it will definitely defeat the purpose of bail. तो इस बात का विशेष जो है ध्यान रखा जाए। एक जजमेंट है दिलीप सिंह बनाम स्टेट ऑफ एमपी का 2021 एससीसी पेज 779 इसका जो है साइटेशन है। इसमें भी यही बात की गई है कि जो भी कंडीशन आप लगा रहे हैं इट मस्ट बी रीजनेबल। अगर ऐसा नहीं है तो अल्टीमेटली बेल तो मिल जाएगी but it would be a fruitless bail. तो वैसा नहीं हो तो कम से कम कंडीशन जो है रीजनेबल लगाएँ और जो लॉ में स्थितियां हैं उसके अकॉर्डिंग जो है लगाएं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट जजमेंट है महेश चंद्रा बनाम स्टेट ऑफ यूपी का, उसमें ये स्पष्ट लिखा गया है कि जब भी कोर्ट डिसाइड कर रहा है बेल एप्लीकेशन को तो कोर्ट वहां पर सिविल राइट्स को तय नहीं कर सकता है। इस मामले में क्या था कि कोर्ट ने बेल तो दे दी, पर बेल देते हुए ये लिख दिया आदेश में कि भाई आप अपने पत्नी को मेंटेनेंस दो, तो ये सिविल राइट है उसका, तो उसके लिए सिविल कोर्ट जाए वो। तो कोर्ट ने कहा कि ऐसी कोई कंडीशन जो आपके सिविल राइट्स को डिसाइड कर रही है या उसको अफेक्ट कर रही है, ऐसी कंडीशन लगाना अपने आप में ही गैरकानूनी है। और section 437 sub clause 4 CrPC या section 480 sub clause 3 BNSS के तहत इसको कोई मान्यता जो है वो नहीं दी जा सकती। तो कोर्ट ने कहा कि यहाँ पर जब पेंडिंग थी bail application concern accused person की, तो जो कंसर्न पुलिस थी उन्होंने फोर्सफुली जो है पोजीशन ले लिया प्रॉपर्टी का, जो कंसर्न पर्सन से उनसे की भी ले ली। तो ऐसी स्थिति में जो पुलिस का एक्ट है वो अनलॉफुल है, क्योंकि जब कोई मैटर पेंडिंग है सिविल कोर्ट में तो उसका निर्धारण जो है सिविल कोर्ट कर देगा, बट एक पक्षकार आ गया आपके पास में, वो ये कहता है कि भाई ये प्रॉपर्टी जो है अंडर डिस्प्यूट है, इसका पोजीशन आप ले लो, और आपने भी बिना कोई फैक्ट्स को जाने देखे पोजीशन ले लिया, तो ऐसे सिनेरियो में ये स्थितियाँ गलत हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है दिमाग में कि पोजीशन लिया कैसे पुलिस ने।
पुलिस तो भी समझदार है और उसको सारी जानकारी भी होती है, फैक्ट कंसील अगर उनसे कर भी लिए गए तब भी वो इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। एक्चुअली क्या था भाई, CrPC में एक सेक्शन था जिसका नाम था section 145 CrPC। It empower the concern SDM कि अगर उसके लोकल एरिया में कोई प्रॉपर्टी है जो कि इमूवेबल है, उसको लेकर डिस्प्यूट है, खासकर Possession को लेके, तो वहाँ पर Possession जो है जिस व्यक्ति से फोर्सफुली लिया गया है उसको एसडीएम जो है रिस्टोर कर सकता है, या Possession जो है डिस्प्यूट में है तो वहाँ पर रिसीवर अपॉइंट कर सकता है, और इसके अलावा मैटर को सिविल कोर्ट में रेफर कर सकता है फॉर द प्रॉपर एडजुडिकेशन। तो उस सिनेरियो का जो है यहाँ पर गलत फ़ायदा उठाया गया और यहाँ पर पुलिस के सामने एक अर्जी फाइल हुई कि साहब मेरा Possession था और ये Possession जो है गलत रूप से ले लिया गया है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में जब Civil Suit pending है, अधिकार तय होने हैं, राइट्स तय होने हैं, तो पुलिस ने क्या करा कि उसको देखे बगैर, उसको कंसिडर किए बगैर फोर्सफुली जो है Possession ले लिया और वो कंसर्न जो व्यक्ति है उसको हैंड ओवर कर दिया। तो कोर्ट ने कहा भाई जब केस चल रहा है, बेल चल रहा है, वो डिस्प्यूट पेंडिंग है बिफोर द कोर्ट्स, तो पुलिस होती कौन है इस तरह के मामले में इंटरफेयर करने वाली। तो कुल मिला के इस केस में अक्यूज को जो बेल मिली थी वो जस्टिफाइड थी, पर जो कंडीशन लगा दी उसको भी जो है कोर्ट ने रिमूव कर दिया। और जो अदर कंडीशंस थी section 437 sub clause 4 CrPC के लाइट में कि आप फ्ली अवे नहीं करेंगे, आप गवाहों को टेम्पर नहीं करेंगे, आप एक रीजनेबल एक्ट करेंगे, उसको कोर्ट ने अपहोल्ड कर दिया। तो ये फैसला जो है दिखाई देता है बहुत जस्टिफाइड। और जब भी हम बेल को आर्ग्यू कर रहे हैं, ये बात विशेष ध्यान रखिएगा, और बेल को आर्ग्यू करते हुए जब बेल मिल जाती है और कोर्ट कभी एब्सर्ड कंडीशन लगाती है कि भाई आप इतना अमाउंट जमा करा दो एफडी के फॉर्म में, जो कंसर्न कंप्लेनेंट है उसके कोई दीवार आपने तोड़ दी उसका निर्माण कर दो, या उसका Possession खाली कर दो, या कोई ऐसा काम जो अनरीजनेबल है जिसको हम रीजनेबली कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो ऐसी कंडीशंस कोर्ट इंपोज नहीं कर सकता है। अगर कोर्ट ने इंपोज करी है तो हमें करना क्या है, सबसे पहले सेम कोर्ट में जो है हमें लगाना recall. Sir supreme court judgement है जिसमें ये मना किया हुआ है कि ऐसी कंडीशंस ना लगाएं, फिर भी ऑनरेबल कोर्ट ने लगाई है, उसका हम सम्मान करते हैं, बट निवेदन है कि कोई भी कंडीशन अगेंस्ट लॉ जो है वो नहीं लगाई जा सकती। दूसरी बात है कि there is a difference between recall and review. Review में तो कहता कि, अ, कॉन्स्टिट्यूशन मेरिट्स पे हो सकता है, बट रिकॉल में ऐसा नहीं होता है। गलती क्या रह गई लॉ पॉइंट पर उसको जो है देखा जाता है। तीसरी बात यह कि एक जजमेंट है केरला हाई कोर्ट का, उसमें लिखा हुआ है कि अगर हमने कोई जजमेंट पास कर भी दिया और बाद में मालूम पड़ता है कि अगेंस्ट Supreme Court का जजमेंट है, तो उसको हम रिकॉल करते हुए उस स्थिति को वापस से दुरुस्त भी कर सकते हैं। चौथी बात है कि कोर्ट से आपको प्रेयर करने की जो कि कंडीशन लगा दी गई है और उसको रिमूव करना आवश्यक है, रिमूव भी आप भी कर सकते हैं, तो ऑर्डर को मॉडिफाइड करते हुए जो कंडीशंस अगेंस्ट लॉ है उसको जो है रिमूव किया जाए। फिर भी कोर्ट ऐसा नहीं करता है तो फर्दर इसको रिमूव करने के लिए आप हायर कोर्ट में जा सकते हैं, या हायर कोर्ट में बात नहीं सुनता तो आप Supreme Court में जो है जा सकते हैं। ये बेसिक प्रोटोकॉल इसको अपने को फॉलो करना है ताकि अपने राइट्स अफेक्ट नहीं हो और अपन ईजिली जो है अपने राइट्स को सिक्योर कर सकें। तो ये जजमेंट जो है हमें सिखाता है मोटे मोटे पाँच बातें। पहले बात यह कि बेल जो है एक रूल है, जेल जो है एक्सेप्शन है। बट बेल का मतलब ये नहीं है कि आप सिंपली गए और कोर्ट में आर्ग्यू करो और बेल आपको इजीली मिल जाएगी। बेल में आपको अपना केस चॉकआउट करना पड़ेगा, Why it is a false case, why your liberty is to be restored और किस तरह से आपको झूठा जो है फंसाया गया। अपेरेंटली कोर्ट को देखना चाहिए कि भैया केस जो है गड़बड़ है। दूसरी बात यह कि लॉ पॉइंट पर अगर कोई बात आ रही है, मान लीजिए पनिशमेंट सात साल का है, पुलिस जो है चाहती है गिरफ्तार करना है, गिरफ्तार कर चुकी है, तो 41 ए CrPC या सेक्शन 35 सब क्लॉज तीन BNSS का आपको लाभ नहीं मिला है तो आप इसको प्लीड कर सकते हैं। तीसरी बात है कि ग्राउंड ऑफ प्रीवियस एनिमिटी या ग्राउंड ऑफ फॉल्स एप्लीकेशन को भी आप प्लीड कर सकते हैं। चौथी बात, कोई भी सिविल डिस्प्यूट या सिविल राइट जो है कोर्ट बेल में तय नहीं करेगा, इस बात को विशेष ध्यान रखिए। पांचवी बात यह है कि section 437 sub clause 4 CrPC या section 480 sub clause 3 BNSS conditions court जो है वहां पर इंपोज कर सकता है। मींस कोर्ट ले सकता है कि भाई आप फ्ली अवे नहीं करेंगे, आप टेम्पर नहीं करेंगे, आप जो है, अ, किसी भी रूप में ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे, अ, सिस्टम जो जस्टिस का वो अफेक्ट हो। तो ये कंडीशन अगर कोर्ट लग रहा है तो जस्टिफाइड है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, क्लियर है। बट सिविल डिस्प्यूट्स की कंडीशंस या सिविल राइट्स को तय करने की कंडीशंस जो है कोर्ट इंपोज नहीं कर सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी, इंपॉर्टेंट टिप्स थी आपकी जानकारी के लिए, आपको अपडेट रखने के लिए इस विषय के अंदर। तो जल्दी मिलते हैं अपन एक नए टॉपिक के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।